नमस्कार, आप देख रहे हैं Headlines Bihar और मैं हूं आपके साथ प्रियांक सौरभ। Pakistan के मशहूर शायर Faiz Ahmed Faiz का एक मशहूर नज्म है, लाजिम है कि हम भी देखेंगे वो दिन की जिसका वादा है। अब इस नज्म पर जो है वह विवाद छिड़ गया है। दरअसल पिछले दिनों कानपुर में कानपुर यूनिवर्सिटी के छात्रों ने इस नज्म को गाया था, इसको दोहराया था, जिसके बाद से इसे हिंदू विरोधी बताया गया है। इसकी जांच अब Kanpur IIT करने वाला है। इसको लेकर लगातार सियासत तेज हो गई है। राजद के जो नेता हैं, वरिष्ठ नेता हैं, प्रवक्ता हैं, Manoj Jha राज्यसभा सांसद हैं, उन्होंने इसको लेकर निशाना साधा है और एक बड़ी बात कह दी है। आप सुनिए Manoj Jha क्या कुछ कहते हैं।
देखिए, मैं मैं तो मैं समझ रहा हूँ, पहले सोचा कि हंसूं या रोऊं, लेकिन मुझे लग रहा है कि ये एक कारुणिक क्षण है, ये ट्रेजेडी है हमारे मुल्क की। हम कहां से कहां पहुंच रहे हैं। ये पैनल आईआईटी में बन रहा है। अरे इस देश में जेपी आंदोलन में बोल है कि लब आजाद हैं तेरे, फैज गाए और लोगों ने सत्ता को चुनौती दी। आज भी पूरी दुनिया में फैज डाइसेंट के पर्याय है, असहमति के पर्याय हैं। निसार में तेरी गलियों पे वतन कि जहां चली है रस्म कि कोई ना सर उठा के चले, जो कोई चाहने वाला तवाफ को निकले, नजर बचा के चले, जिस्मों चांद चुरा के चले। तवाफ एक इस्लामिक मेटाफर था, उसका इस्तेमाल उन्होंने एक प्रोग्रेसिव आइडिया के लिए किया। ये बौनी समाज की जो हम संस्कृति विकसित कर रहे हैं, हम एक बीमार समाज में तब्दील होते जा रहे हैं। हमें तो मैं समझता हूं कि फैज के बारे में ये सोचना भी ये साफ तौर पे बताता है कि हमारा कद बहुत छोटा हो गया। जहां कहीं फैज होंगे, मैं तो उनसे माफी मांग रहा हूं कि हमारे मुल्क में कुछ ऐसे भी लोग आ गए हैं जो आपकी आपकी निष्ठा, आपकी इमेजरी को क्वेश्चन कर रहे हैं। लाजिम है हम भी देखेंगे।
तो आपने सुन लिया, Manoj Jha ने सीधे तौर पे कहा कि यह हमारे देश को क्या हो गया है, लोग कितने नीचे स्तर पर गिरते जा रहे हैं। साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा है कि आज उनकी आत्मा को बहुत ही ठेस पहुंचा होगा। आपको बता दें कि इस नज्म में जो है वह एक लाइन है कि सब बूत उठाए जाएंगे, बस नाम रहेगा अल्लाह का। बस इसी लाइन को लेकर जो है वह विवाद छिड़ गया है। इसे हिंदू विरोधी बताया जा रहा है और इसके बाद इस पर जांच की बात सामने आई है, जिसको लेकर Manoj Jha जो हैं वह काफ़ी जो है वह कह रहे हैं कि ये जो हो रहा है वह बेहद गलत हो रहा है, इस तरह की बात नहीं की जानी चाहिए थी। तो Faiz Ahmed Faiz के इस नज्म को लेकर आने वाले वक्त में और कितना सियासत तेज होता है, इस जांच में क्या कुछ निकलकर सामने आता है, तमाम चीजों से हम आपको अपडेट रखेंगे। इसके लिए आप बने रहे Headlines Bihar के साथ। धन्यवाद।